हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को तथा बेल आइकन को दबाएं ताके आप और भी इसी तरह की फिरी जानकारी प्राप्त कर सकें नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों कुछी दिनों के बाद नया साल 2019 शुरू होने वाला है नय साल अपने साथ नई एनरजी और अफसर लेके आता है ऐसे में हम आज आपको कुछ ऐसे उपाएं बताएंगे जो आपके दुर्भागे को सवभागे में पदल सकता है अगर आप भी चाते हैं कि आपका आने वाला साल आपके लिए बेहत सवभागे शाली हो और आपका घर ही आपकी किस्मत को चमकाने में आपकी मदद करें और नए साल में आपको कभी भी धन की कमी ना हो तो आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसा अचूग सिद उपाय बताने जा रही है कि यदिस उपाय को आप एक जनवरी के दिन या रात में करते हैं तो निश्चित ही आपको पूरे साल भर धन की कमी नहीं होगी और मालक शमी सालो साल आपके घर में वास करेंगी दोस्तों आपको बता दें कि नए साल के शिरुवात मंगलबार से हो रही है जो कि बहुत ही खास दिन बन रहा है क्योंकि कहा जाता है कि शुब काम के लिए शुब दिन होना जरूरी है आपको तो पता ही होगा कि मंगलबार से शुब दिन और कोई नहीं है तो शली दोस्तों जानते हैं कौन सा है वो खास उपाए दोस्तों इस उपाए के लिए आपको सिर्फ एक रुपे के सिक्के की आवशकता होगी साथ ही आपको बता दें कि ये उपाए अगर आप श्रद्धा और मिश्वास के साथ करेंगे तो सफलता जरूर हासिल होगी दोस्तों एक रुपे का सिक्का जोतिश के नुशार बेहत महत्वपूर माना गया है घर की आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए ये बहुत ही चमतकारी उपाए है दोस्तों आपको नए साल के दिन या शाम को स्नान गर्गे पूजा स्थल पर एक जल भरा कलश स्थापित करना होगा और उस पर रोली से एक स्वास्तिक भी बनाना होगा अब इस कलश में एक रुपे का सिक्का आप डाल दे अगले दिन सुबह एक रुपे का सिक्का निकाल कर पूजा स्थल पर रख दे और कलश के जल को किसी पवित्र स्थान पर विसर्जित कर दे रोजाना इस कलश को पूजा करते समय आर्थी या धूप दिखाए दोस्तों ऐसा करने से आप एक खर में लक्ष्मी माता की किरप्रा बरस्ती रहेगी और दुख संकर दूर हो जाएंगे और आपको कभी भी धन से जुड़ी कोई भी परिशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तों अगर आपको हमारी खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेर भी कीजिए धन्यवाद दोस्तों